दोस्तो बच्पन में आपने चुंगम को निगलने से जोड़ी कई सारी बातें सुनी होगी जैसे कि चुंगम को शरीर से बाहर पचके निकलने में 7 साल लग जाते हैं या फिर चुंगम आपके शरीर में चिक्की ही रह जाती है या फिर आपने सुना होगा कि चुइंगम निगलने से पेट के अंदर चुइंगम का एक पेड बन जाता है क्या ये सारी बाते सच हैं? चलिए आज हम आपको बताते हैं कि असलियत में क्या होता है जब आप निगल लेते हैं एक चुइंगम रबर नहीं थी जिन से आपका रबर बेंड ये टाइर बनता है पर ये रबर निकलती थी चिकले नाम के एक फल से जो सेंट्रल अमेरिका में पाये जाता था चिकले भी rubber की तरह साफ्ट होता है पर चबाते रहने से ये और भी ज्यादा साफ्ट होता जाता है पर बाद में साइंटिस्टों ने artificial तरीके से चुंगम का rubber base बनाना चालू करती है अब इसी चुंगम के base में flavor और चीनी बना कर बनाई जाती है चुंगम ये तो आपने जान अलग, flavor अलग और बाकी चीजें अलग आपका पेट स्वीट और फेवर को तो पचा लेता है पर जो चीज वो पचा नहीं पाता वो है चुंगम का base यानि कि वो synthetic rubber जो लैब में बनाया जाता है डॉक्ट्रों केनु सर चुंगम को आपके पेट से निकल कर शरीर के बाहर जा आएंगी और आपके शरीर से खाना बाहर निकालने वाले रस्ते को रोख सकते हैं अगर आप सिर्फ एक चिंगम निगल रहे हैं तो guarantee है कि आपको कुछ नहीं होगा रैसे बच्पन में कि आपने चिंगम निगली है और अगर हां तो आपके ममी पापा ने आपको चिंगम न जाफिर पिस सकतर चिंगम निगली है